मिनिस्टर पृथ्वीराज जी, अभिनंदन है आपका। Sir, thank you for joining us on this important day. Prithviraj ji, मेरा सीधा सवाल यह है आपसे, परिस्थितियां आप देख रहे हैं, क्या आपको लगता है कि अब eknath shinde ही असली शिवसेना है?
जी।
जिस तरह से नंबर उनके साथ है, नेता उनके साथ हैं,
देखिए, यह फैसला तो हमारा जो दल बदल विरोधी कानून है उसके तहत होगा। eknath shinde जी को अपने सब समर्थकों को लेकर राज्यपाल महोदय और स्पीकर साहब के पास जाना पड़ेगा, अपना लिखित रूप से अपना आवेदन देना पड़ेगा, परेड सी करानी पड़ेगी कौन-कौन उनके साथ है। अगर दो तिहाई बहुमत जो पचपन लोगों का विधानसभा का जो शिवसेना का दल है, जो ग्रुप है, उसमें अगर दो तिहाई बहुमत उनके साथ है तो ये जी हाँ, दो दो तिहाई जब भी होगा, आंकड़ा तो सामने आएगा, तो उनको सबको लेकर जब जाएंगे तब वो फॉर्मल स्प्लिट घोषित होगा कानून के तहत।
37 है अभी उनके साथ।
अगर वो क्यों हिचकिचा रहे हैं, क्योंकि उसके पास अभी पूरा नंबर नहीं है। अब जब नंबर होगा तो आगे जाएंगे, आगे की प्रक्रिया होगी। अब जब प्रक्रिया होगी, अगर कानूनी तौर से यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत अगर उनका स्प्लिट माना जाएगा तो वो असली शिवसेना के रूप में आगे आएंगे। शायद मैंने सुना है कि कुछ सांसदगण में भी बंटवारा हो रहा है, कुछ उद्धव जी के साथ है, कुछ एकनाथ जी के साथ है। तो ये फैसला तो तभी होगा जब कानूनी प्रक्रिया पूरी होगी, ये मीडिया के द्वारा इसका फैसला नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही है, मीडिया के द्वारा फैसला नहीं होगा। आपने कुछ दिन पहले एक बाइट दी थी, आपने बोला था कि बहुमत घटा है, ये अब चिंता का विषय है, लेकिन अब तो सवाल है कि बहुमत कितना बचा है। बहुमत तो बचा ही नहीं है, अब घटा से तो बात आगे बढ़ गई है, बचा ही नहीं है बहुमत।
नहीं तो सीधी बात है, देखो जनतंत्र में, संसदीय जनतंत्र में बहुमत के आधार पर सरकार बनती है और गिरती है। अगर बहुमत नहीं होगा तो महाविकास आघाड़ी की सरकार नहीं रहेगी, उसमें कोई ज्योतिष की आवश्यकता नहीं है। लेकिन क्या असल में जो प्रयास हो रहे हैं पैचअप करने के, जो यहाँ से मुंबई से जो ऑफर भेजा गया है, क्या उस ऑफर के चलते कुछ विधायक भी भेजे गए हैं, जिन विधायकों को eknath shinde के साथ जुड़ने के लिए विधायक गए ऐसा समझा जा रहा है, लेकिन वो विधायक जो है वो बातचीत करने गए हैं। अगर उस बातचीत से कोई रास्ता निकलता है, जैसे कल मुख्यमंत्री ने कहा था कि मैं मैं हटने को तैयार हूँ, अगर आपको किसी को मुख्यमंत्री बनना है, नेता बनना है तो आप जरूर आइए, लेकिन सीधी बातचीत करिए।
पर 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 पृथ्वीराज चव्हाण, आपको लगता है uddhav thackeray का वर्चस्व कम हो गया है शिवसेना के अंदर? ये तो कैटेगोरिकली दिखाई दे रहा है, इससे इंकार नहीं किया जा सकता।
पर ठीक है, वो ये ये शिवसेना का अंदरूनी मामला है और शिवसेना का जो भी नेता सामने आएगा उभर कर, और अगर वो नेता भाजपा के खिलाफ लड़ने को तैयार है तो उसके हम साथ रहेंगे। आज की तारीख में हमने उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व वाली महाविकास आघाड़ी को हमने समर्थन दिया है, वो जारी है, वो कायम है, वो रहेगा।
पृथ्वीराज जी, क्या आपको लगता नहीं है ये ये अलायंस बड़ा अननेचुरल था?
और जो भी वहाँ से बातें आ रही है,
ये अलायंस बड़ा अननेचुरल था, Shiv Sena and Congress together, it was unnatural alliance, it was uncomfortable alliance.
देखिए ढाई साल तो चला ये ये ढाई साल चला, ये ढाई साल चला, बहुत अच्छी तरह चला। लेकिन अगर भाजपा, अगर शिवसेना के अंदर कोई टकराव है, हमें हमें कोई आपत्ति नहीं थी।
तो देखिए उसके बाद ओपन चिट्ठी क्या आ रही है,
देखो, हमें बड़ी बड़ी सोच समझ के हमने अलायंस किया था, हमें कोई आपत्ति नहीं है, हमारे आपसी संबंधों में कोई बदलाव नहीं है, चाहे कांग्रेस और शिवसेना हो या मैं समझता हूं कि एनसीपी और शिवसेना में भी अगर शिवसेना के अंदर कोई बदलाव हुआ है तो उनका निजी मामला है ये।
लेकिन देखिए जो सोर्सेस खबर दे रहे हैं एकनाथ जी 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 एक एक eknath shinde ने जो ओपन लेटर लिखा है, उस लेटर में उन्होंने आ, बहुत ही इमोशनल बात लिखी है। उन्होंने बोला कि वर्षा बंगले के दरवाजे नहीं खुले खुले थे हमारे लिए और कार्यकर्ताओं के लिए दरवाजे नहीं खुले थे।
देखिए,
उन्होंने उन्होंने हिंदुत्व की बात करी है कि हिंदुत्व की लाइन से हट गई शिवसेना, राम मंदिर जाने से रोका उद्धव ठाकरे ने।
दे वो लेटर नहीं, देखिए वो लेटर आप आप नहीं समझ रहे हैं, वो लेटर एक विधायक ने लिखा है, वो eknath shinde जी का लेटर नहीं है, वो एक विधायक ने अपनी बात कही है।
eknath shinde ने ट्वीट किया है,
नहीं देखिए, एकनाथ जो लेटर किसने लिखा है देखिए ना, आप पढ़िए जरा लेटर को, वो मराठी लेटर है लेकिन उसके नीचे हस्ताक्षर किसके हैं आप देखिए, एक विधायक ने लिखा है।
बिल्कुल।
हाँ, eknath shinde गए थे अयोध्या, एक विधायक को रोका गया कि आप ज़्यादा लोग मत जाइए, तो वो तो उनका अंदरूनी मामला है। लेकिन देखिए ढाई साल तक उनको हिंदुत्व याद नहीं आया, अब उनको मुख्यमंत्री बनने की ख्वाहिश है, उसमें कोई गलत नहीं है, वो अब उनका आपसी मामला है। शायद eknath shinde सोचते थे कि जब चुनाव के नतीजे आए उन्हें को आगे किया जाएगा नेता के रूप में और शायद वही मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन हालात कुछ ऐसे बने कि उसमें वो बन नहीं सके और उद्धव ठाकरे जी को ही मुख्यमंत्री बनना पड़ा, क्योंकि दोनों और दलों ने जो समर्थन दे रहे थे, हमने ये कहा कि भाई उद्धव ठाकरे ही इस इस गठबंधन का नेतृत्व करें, क्योंकि बाकी लोग बहुत जूनियर है, कांग्रेस में और एनसीपी में बहुत सीनियर सीनियर नेता है, उनको एक जूनियर मुख्यमंत्री के साथ काम करने में संकोच होगा।
एक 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 पृथ्वीराज जी पृथ्वीराज जी,
इसी बात पे उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाया गया था, अब उससे वो नाराज थे।
लेकिन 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 ऐसा माना जा रहा है कि कांग्रेस ने भी बड़ा अनकंफर्टेबल कर दिया था। कांग्रेस की सावरकर पर जो लाइन थी, सावरकर को राहुल गांधी जो बोलते हैं वो आपके समक्ष है, सावरकर को शिवसेना तो देश प्रेमी मानती है, आपके लोग शिव सावरकर को माफी वीर मानते हैं। क्या आपको लगता नहीं है कि आपने भी फंसाया? हिंदुत्व पर राहुल गांधी की लाइन क्या है? हिंदुत्व को तो आप बोको हरम से कंपेयर करते हैं, शिवसेना हिंदुत्व वाली पार्टी है, तो क्या आप लोगों ने भी अनकंफर्टेबल कर दिया उनके वोटर्स के सामने आप, आपने?
देखिए, ये आप आप देखिए, आप फैक्ट्स को समझिए, आप समझिए कि किस हालात में ये गठबंधन बना था।
आपकी पार्टी जी।
हमने एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया था जिसमें हमने कहा था कि इस दौर इस दौरान इसके दायरे में हम काम करेंगे, और वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम सबने स्वीकार किया था, शिवसेना ने स्वीकार किया था, हम दोनों पार्टियों ने स्वीकार किया था। उसके तहत, उसके दायरे में हमने ढाई साल तक सरकार चलाई, अच्छी तरह से सरकार चली।
लेकिन लेकिन हिंदुत्व को लगातार राहुल जी गाली दे रहे थे, वो अनकंफर्टेबल कर दिया उसने eknath shinde को, हिंदुत्व को जो गाली दे रहे थे, सावरकर को जो गाली दे रहे थे,
तो ये तो अब देखिए, ये ये तो मुद्दा था ही नहीं, नहीं तो सरकार ही नहीं बनती। देखो, हिंदुत्व का मामला कल तो नहीं निकला है, ये सावरकर का मामला कल तो नहीं निकला, ये सरकार बनने से पहले का मामला है। वो सब जानते हुए सब चीज़ें पीछे छोड़ के हमने एक विशेष उद्देश्य ये सरकार बनाई थी। तो अब उन मुद्दों को उठाने का कोई औचित्य नहीं है।
वो कह रहे हैं कि हम अपने वोटर को शक्ल नहीं दिखा पा रहे थे।
अब eknath shinde भी ढाई साल तक प्यार से काम करते रहे,
वही तो वो बात कह रहे हैं कि हिंदुत्व के मुद्दे पर जो हमने कॉम्प्रोमाइज किया, सावरकर के मुद्दे पर जो हमने कॉम्प्रोमाइज किया, हम अपने वोटरों को शक्ल नहीं दिखा पा रहे थे, हमारे लिए अपने एरिया में जाना मुश्किल हो रहा था।
तो यह इनको ये ये ढाई साल के बाद उनको याद आ रहा है, उनको ढाई साल के बाद अब याद आ रहा है उनको। देखिए, ये सारी साजिश जो है बीजेपी की साजिश है। मुंबई महापालिका के, बीएमसी के, बॉम्बे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के बहुत अहम पाँच साल चुनाव कुछ महीने में होने वाले हैं। अब तक बीजेपी बीएमसी पे कब्जा नहीं कर सकी है, हमेशा उस पर शिवसेना का कब्जा रहा है। तो उनके लिए अहम था कि बीजेपी में टूट हो जाए, बीजेपी बिखर जाए और शायद एक हिस्सा बीजेपी का, एक हिस्सा शिवसेना का बीजेपी के साथ आए और उसके चलते वो बीएमसी को हथियाना चाहते हैं। उसमें कोई गलत बात नहीं, अपनी रणनीति हो सकती है, लेकिन ये हमें अंदेशा था कि बीएमसी के चुनाव के पहले कुछ ऐसी हथकंडा होने वाला है और ये पूरा जो प्रोग्राम चल रहा है दिल्ली से चल रहा है।
लेकिन
फडणवीस साहब सुबह दिल्ली जाते हैं, आदेश लेके आते हैं, व्यवस्था करके आते हैं और फिर यहाँ पे हमने देखा राज्यसभा चुनाव के दौरान, काउंसिल के चुनाव के दौरान जिस तरह से खरीद फरोख्त हुई है, ये तो एक प्लान के तहत चल रहा है।
लेकिन देखिए नाराजगी की कई सारी सोर्सेस की वजह वो नहीं नहीं मैं आपको देखिए नहीं, हिंदुत्व नहीं, देखिए हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा है देश के लिए और हिंदू इस देश की मूल आबादी भी है, 80 परसेंट नब्बे परसेंट लोग हिंदू हैं, तो हिंदुत्व एक मुद्दा है।
ये आप हिंदुत्व की बात अब निकाल रहे हैं, ठीक है ये, लेकिन क्या ढाई साल के बाद अभी आज ही मुद्दा खड़ा हुआ क्या?
बट वो कह रहे हैं कि हमें वो हम तो वो तो ये भी कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार हो रहा था इस सरकार के अंदर, कई मंत्री जेल में है।
ढाई साल पहले ये मुद्दा नहीं था क्या?
लार्जर मुद्दा तो ये भी है, भ्रष्टाचार हो रहा था, कई मंत्री जेल में है इस समय भ्रष्टाचार के मुद्दे पर।
देखिए, लेकिन अब देखिए, पहले तो हम हिंदुत्व की बात करें, जो हमने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया था उसमें शिवसेना की ओर से eknath shinde जी मेरे साथ बैठे थे, कांग्रेस की तरफ से मैं था और एनसीपी की तरफ से भुजबल साहब थे, और हमने तीन चार लोगों ने, पांच लोगों ने बैठ के कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया था। क्या उनको उस समय पता नहीं था? उस समय सावरकर पता नहीं थे? उस समय बोको हराम नहीं पता था क्या? लेकिन ये सब चीज़ें रख के, पीछे रख के हमने विचार किया। हमें भी दिक्कतें थी शिवसेना के साथ जाने में, लेकिन एक बड़े हित में, देश के बड़े हित में, राज्य के बड़े हित में हमने यह फैसला लिया। हाँ, अब उनकी नाराजगी मुख्यमंत्री के साथ हो सकती है, वो उनका अंदरूनी मामला है, मैं उस पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूं।
लेकिन देखिए जो सोर्सेस कह रहे हैं, जो सोर्सेस कह रहे हैं, कांग्रेस ने जो कांग्रेस ने जो राज्यसभा का कैंडिडेट चुना इमरान प्रतापगढ़ी, उसको भी समर्थन करने में eknath shinde को परेशानी थी, क्योंकि इमरान प्रतापगढ़ी का एक बैकग्राउंड रहा है, उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें बोली हैं जो शिवसेना का आइडियोलॉजी के अगेंस्ट जाती हैं।
लेकिन क्या eknath shinde ने इमरान प्रतापगढ़ी को समर्थन दिया? उनका कोई मतलब था इस बात से? देखिए, हमारे कैंडिडेट को वोटिंग हमारी पार्टी ने की है, eknath shinde जी का क्या मतलब है? क्या हमने शिवसेना के राज्यसभा के कैंडिडेट के ऊपर कोई आपत्ति ली है? ऐसे कभी गठबंधन चलता है क्या? हमने अपना कैंडिडेट चुना, हमने अपने वोट दिए हैं, उन्होंने अपना कैंडिडेट चुना, उन्होंने अपने वोट दिए हैं। ये कहाँ से बात आई? देखिए, ये सब मुद्दे लाने की कोई जरूरत नहीं, उनको मुख्यमंत्री बनना था, उसमें कोई गलती नहीं है। अभी महत्वाकांक्षा हो सकती है, एम्बिशन हो सकती है, अब उनकी चाहे उनसे और नेता लोग जो शिवसेना के, नहीं नहीं नहीं, देखिए ये टकराव क्यों हुआ?
पर वो तो मुख्यमंत्री बनने का भी फिलहाल क्लेम नहीं कर रहे हैं ना, बीजेपी क्लेम कर रही है।
क्योंकि वो uddhav thackeray को मुख्यमंत्री नहीं देखना चाहते थे, खुद बनना चाहते थे। अब ये शिवसेना का आपस की आपसी मामला है, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? अगर वो चाहते हैं कि हमारे साथ सरकार में बने रहें, चले रहें तो ठीक है, नहीं चाहते वो बाहर निकलना चाहते हैं, वो बीजेपी के साथ बनना जाना चाहते हैं और वो बड़ी शिवसेना का बड़ा हिस्सा उनके साथ है, तो हमारे साथ बहुमत नहीं रहेगा, हमारी सरकार नहीं रहेगी। उसमें कोई बड़ी आश्चर्य की बात नहीं है, गणित सिंपल है। तो ये शिवसेना का अंदरूनी मामला है। uddhav thackeray जी अभी भी उन लोगों को बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर सफल होंगे तो ये सरकार टिकेगी, नहीं सफल रही तो सरकार नहीं रहेगी।
लेकिन लेकिन एक एक सवाल मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, क्योंकि आपने आपने भी क, कई वर्ष पहले बोला था कि कुछ दिन पहले बोला था शायद, जो मेरी जानकारी है, कि राहुल गांधी से आपको भी समय नहीं मिल पा रहा है, आप भी मिलना चाह रहे थे, और ये भी यही कह रहे हैं कि uddhav thackeray से इन्हें समय नहीं मिल पा रहा है।
देखिए, दोनों की बात अलग-अलग जगह है। अब शिवसेना में कौन किससे मिल रहा था, मैं नहीं समझता कि जब कैबिनेट में मिलते हो तो उनको समय नहीं मिल रहा था।
नहीं, विधायकों की बात हो रही है।
कम से कम eknath shinde तो ये, ये बात नहीं कह सकते, वो तो रोज कैबिनेट में मिलते थे, उनके वो ग्रुप के लीडर थे, आज भी है, मतलब आज अब तो शायद हटा दिया गया उनको, लेकिन ये बात तो गलत है कि समय नहीं मिल रहा था, उनको मुख्यमंत्री बनना था, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब मुख्यमंत्री बनाना या नहीं बनाना वो शिवसेना के नेता का निर्णय था।
वो कह रहे हैं कि बंगले, वो वो उनका उनका कहना है कि फाइव स्टार कल्चर आ गया पार्टी के अंदर, चाणक्य रूपी एक क्लर्क पार्टी को पूरा चला रहे हैं।
अगर समझ आज उनके साथ अगर ज़्यादा विधायक गए,
उनका इशारा संजय राउत की तरफ है। उन्होंने बोला इस पूरा मटिया मेल का कारण संजय राउत है, indirectly he is saying this.
अब ये मैं, मैं इस पर क्या टिप्पणी कर सकता हूँ, ये तो उनका आपसी मामला है, उनको सुलझाना पड़ेगा, वो सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं।
आपको क्या लगता है ये जो एमवीए की सरकार है इसके कितने दिन अब बचे हैं या कितने घंटे बचे हैं अब?
देखिए, अगर एम, शिवसेना का अगर वो पार्टी में बिखराव आ गया, टूट गई शिवसेना, तो एक सेकंड भी सरकार नहीं चलेगी, क्योंकि जनतंत्र में, संसदीय जनतंत्र में संख्या के आधार पर सरकारें बनती है और टूटती है।
आपका अनुभव क्या कह रहा है पृथ्वीराज जी?
हमारे पास अगर बहुमत नहीं रहेगा तो सरकार कैसे रहेगी?
मेरा तो संपर्क आपसे दिल्ली से है, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं आपका अनुभव क्या कह रहा है।
नहीं, देखिए, अब शिवसेना के अंदर एक विशेष परिस्थिति बनी है, उसका रेजोल्यूशन एक दो दिन में हो जाएगा, इंतज़ार करेंगे हम। अगर eknath shinde जी के साथ दो तिहाई से ज़्यादा विधायक जाते हैं और eknath shinde जी एक दो तिहाई ग्रुप के नेता के रूप में तय करते हैं कि हम भाजपा के साथ जाएंगे, तो उनका अधिकार है, वो एक स्वायत्त दल है, वो जो भी निर्णय लेंगे वो हमें स्वीकार करना पड़ेगा। हम उनको कोई हाथ पकड़ के रोक थोड़ी सकते हैं। अगर वो चाहते हैं बीजेपी के साथ जाना और मेजॉरिटी शिवसेना अगर बीजेपी के साथ जाना चाहती है तो उसमें हमें आपत्ति क्या हो सकती है?
जी जी जी।
हमें बुरा जरूर लगेगा, क्योंकि जिस उद्देश्य से हमने ये सरकार बनाई थी तो वो सफल नहीं हुआ।
That's that. बुरा जरूर लगेगा, लेकिन आपत्ति क्या हो सकती है?
और ये भी दूसरी बात यह है,
जी जी जी।
नहीं, दूसरी बात यह है कि 2019 के नवंबर में जो चुनाव हुए तो हमारी तो हार हुई थी ना। शिवसेना और बीजेपी का प्रीपोल अलायंस था, वो जीत गए थे चुनाव। अगर वो दोनों में मन मनमुटाव नहीं होता, अनबन नहीं बनती, तो शायद उनकी सरकार कभी ढाई साल पहले बनी होती। लेकिन क्योंकि कुछ अनबन हुई, कुछ झगड़ा हुआ, कुछ वादा खिलाफी हुई, उसके चलते हमें अवसर मिला।
यानी आपको भी आप आ, आपको भी पता है कि मैंडेट मैंडेट ये जो सरकार बनी है एमबीए की, ये विशेष परिस्थिति में बनी है। मैंडेट उनके पक्ष में नहीं था, मैंडेट बीजेपी और सेना की सरकार के पक्ष में था, बिल्कुल।
जी हाँ, जी हाँ,
और I am really glad आपने एक ऑनेस्ट आंसर्स दिए हैं अपनी बात के और देश की जनता के सामने अपनी अपने विषय को रखा है, अपनी बात को रखा है।
बिल्कुल बिल्कुल,
Pleasure having you sir, thank you so much Prithviraj ji. उम्मीद है आप अच्छे होंगे।
Okay, thank you.
Thank you so much.